आप सभी को MAHIR VLOG में फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी और प्याज की कुरकुरी पकौड़े। घर की चीज़ों से बनाएंगे, बहुत ही आसान और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी और टेस्ट आपको बहुत ही पसंद आएगा। पत्ता गोभी और प्याज की कुरकुरी बनाने के लिए मैंने लिया यहाँ पे दो कप पत्ता गोभी यानी यानी बंद गोभी लिया है। मैंने इसको ऐसे स्लाइस में कर दिया कर लिया है। आप अपने हिसाब से कर सकते हो। इसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हम ये कटा हुआ पत्ता गोभी यानी पत्ता गोभी को डाल देंगे। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और हम इसमें लेंगे वन प्याज को ऐसे स्लाइस में कट कर लिया और दे देंगे अदरक और दे देंगे हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। साथ ही हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डालेंगे आधा चम्मच धनिया जीरा का पाउडर। इसके बाद हम डाल देंगे एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार और हम डाल देंगे दो चम्मच बेसन। तो इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे, ऐसे हाथों से मिक्स कर लेंगे। पत्ता गोभी में नमक डालने के बाद और इसमें दो से तीन कप पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। इसको ऐसे मैश कर लेंगे और इसको ऐसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसको कवर करके पाँच मिनट छोड़ देंगे क्योंकि इसको सॉफ्ट होने के लिए पाँच मिनट टाइम लगेगा। मैंने गैस पर एक कढ़ाई में तेल लिया हूँ और तेल को गर्म होने के लिए चार से पाँच मिनट छोड़ देंगे। चार से पाँच मिनट बाद तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम पकौड़े को इस तरीके से ऐसे दे देंगे। आप इसको एक चम्मच की मदद से भी दे सकती हो। ऐसे गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रखिए। इसी तरीके से सारे मिक्सचर को हम तेल पे दे देंगे और इसको हम पलट देंगे। इस तरीके से इसको पलट देंगे। इस तरीके से ये सभी पकौड़े को ऐसे तो पलट देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे है। ये सभी पकौड़े को हमने एक बार पलट दिया। इस तरीके से एक बार पलट दिया। देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। इसी तरीके से दो मिनट और फ्राई कर लेंगे इसको। और ये हमारा सारी पकौड़ी हो गया है। देख सकती हो ये पकौड़ा कलर देख सकती हो कितना अच्छा आया है। इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे।
इसको इस तरीके से निकालेंगे और जो बचे हुए मिक्सर था इसमें और फ्राई कर लेंगे। इसको ऐसे फ्राई कर लेंगे। और ये हमारा पत्ता गोभी और प्याज की पकौड़े बन के तैयार है। आप देख सकती हो, इसको आप गर्मा गर्म इंजॉय कर सकती हो। ये देखिए, ये पत्ता गोभी और प्याज की पकौड़े एक बार घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होती है। आशा करती हूँ आप सभी को मेरी रेसिपी पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना।